नेचर लवर्स, आज हम आपको एक ऐसा पौधा दिखा रहे हैं जो आपने नहीं देखा होगा। ये बेल के रूप में होता है, जंगलों में पाया जाता है और बरसात के समय तो बहुत आयत से होता है। वैसे ये पेरेनियल प्लांट है, तो इसे देखकर आप ताजुब मान रहे होंगे क्योंकि ये हमेशा रहता है। इसकी जड़ कुछ मोटी होती है शकरकंद की तरह, तो ये हमेशा उसमें से फूट करके आ जाता है। बहुत ही अच्छा प्लांट है। This is a perennial twiner with milky juice, lateral cyme inflorescence and fetid hairy leaves. इसकी पत्तियों को अगर मसलते हैं तो उसमें से स्मेल आती है, एक अजीब तरह की स्मेल आती है। ये देखिए, इसमें फ्लावर बड्स हैं, ये इन्फ्लोरेसेंस है इसका जो पत्ती की लेटरल साइड में आता है, ये आप देख ही रहे हैं, जिससे पहचानने में बड़ी आसानी हो जाती है कि ये बेल कौन सी है। ये झाड़ियों पर होती है। Common name trellis vine, whitlow plant, swallow wort hair knot plant, Utran, Utran, उथामनी, गडरिया की बेल, सागौनी, विषाणिका, युग्मफला, मेंढाशिंगी, चांडाल दुग्धिका आदि नामों से इसे जाना जाता है। Uses: it treats a number of ailments used as anthelmintic, laxative, aperitif, emmenagogue, antipyretic, expectorant, diuretic, also treats infantile diarrhoea, malarial intermittent fever, cough, biliousness and sore eyes. बहुत सारी बीमारियों में प्रयोग किया जाता है। आंखें दुखती हों या फोड़े फुंसी हों, चर्म रोग हो, दांत हो, खाज हो, उस सभी में इसको प्रयोग करते हैं। या जोड़ों में दर्द हो तो इसकी पत्तियों को जो है पीस करके उसका लेप घुटनों में या जोड़ों में जहाँ भी दर्द है वहाँ पर करेंगे तो वो भी ठीक हो जाता है। जड़ को चबाने से खांसी ठीक हो जाती है। जो सफ़ेद दूध सा इसमें से निकलता है, तोड़ने पर इसकी पत्ती या स्टेम तोड़ते हैं तो उसमें से सफ़ेद दूध जैसा पदार्थ निकलता है, तो उसे सफ़ेद दाग पर लगाते हैं तो वो ठीक हो जाते हैं। कुत्ते ने काट लिया है तो इसको जो है उसमें पत्तों को पीस करके उसमें इसे खिलाएं और काटे हुए स्थान पर करीब पंद्रह दिन तक लगाएं तो रेबीज की जो बीमारी है वो नहीं होगी। अर्श और बवासीर में पत्तों को घी में तलकर तीन चार दिन लगातार खाने से खूनी बवासीर भी ठीक हो जाती है। तो बहुत ही काम का प्लांट है ये। कब्ज वगैरह भी ठीक हो जाती है और इसकी पत्तियों की और जो इसके फल होते हैं कच्चे, उनकी सब्जी भी बनाई जाती है। तो ये आप देख ही रहे हैं, ये खून वगैरह को भी साफ़ करता है ये प्लांट। तो ये झाड़ियों पर, कीकर पर या कहीं तार वगैरह लगाए हुए हैं किसी ने तो वहाँ पर ये हो जाता है। तो बहुत ही अच्छा प्लांट है, बहुत ही अच्छी बेल है ये। इसको आप ध्यान से देख लें। इसका botanical name Pergularia daemia syn Pergularia extensa, Daemia extensa.
इसका नाम है बॉटनिकल साइंटिफिक नेम और Asclepiadaceae फैमिली को बिलोंग करता है। तो ये बहुत ही सुंदर है और इसकी जो फली होती हैं, क्योंकि उसी के नाम पर इसका मेंढाशिंगी भी नाम रखा है। ये देखिए, ये इसकी फलियां आई हुई हैं जो एक तरफ से जुड़ी हुई सी होती हैं और उस पर हेयर से होते हैं सकुलेंट। ये देखिए इसका फल है जो पकने के बाद बस्ट हो जाता है और उसमें इस तरह की ये रेशे से निकलते हैं, धागे से निकलते हैं और ये अपने आप उड़कर दूसरी जगह चला जाता है। अगर इसकी बत्ती बना करके आप सरसों के तेल में जला करके दीपक रखेंगे तो इससे नेगेटिव ऊर्जा अंदर से बाहर हो जाती है और पॉजिटिव एनर्जी आती है। ये देखिए इसके फल बहुत सारे इस पर लगे हुए हैं और उड़ भी गए हैं इसके बीज उसमें से निकल करके। ये इसके फल और बीज और इसमें जो रुई जैसे धागे से होते हैं वो सब इसमें आप देख सकते हैं बड़ी अच्छी तरह से। ये देखिए फल किस तरह से जुड़े हुए हैं जो मैं बता रहा था, बिल्कुल उसी तरह के ये हैं। तो ये बहुत आयत से होती है, एक बार अगर आप इसे लगा लेंगे या कहीं लगी है तो ये बार बार उसमें से हो जाती है। ये देखिए बहुत ही सुंदर है। अब ये जैसे सीजन ऑफ हो जाता है तो ये बेल सूख जाती है अक्सर, और इसकी जो फलियां हैं वो बस्ट होकर के उसके बीज इधर उधर चले जाते हैं हवा में उड़ कर के, और जहाँ सूटेबल टेम्परेचर और सोयल होती है वहाँ पर जर्मिनेट हो जाते हैं। देखिए कितनी फलियाँ लगी हुई हैं इसमें। ये देखिए इन्हें भी अगर तोड़ेंगे फल को तो वहाँ से जैसे तोड़ते हैं तो ये देखिए इसमें से ये दूध सा निकलता है। Thanks a lot for watching complete video and if you like it please subscribe my channel. Thank you.